गाइस आज हम लोग बात करने वाले हैं टेबल बेस्ड नेविगेशन के बारे में। देखेंगे कि टेबल बेस्ड नेविगेशन किस तरह से काम करता है JavaScript के अंदर, किस तरह से JavaScript में टेबल की कुछ स्पेशल ऑफरिंग्स को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में and let's get started. So आज हम लोग बात करने वाले हैं टेबल बेस्ड नेविगेशन के बारे में। हम लोग देखेंगे कि किस तरह से टेबल लिंक्स को यूज़ किया जा सकता है JavaScript के थ्रू, और हम लोग जो है इसी बारे में बात करेंगे। सबसे पहले मैं जाऊंगा Replit पर और replit dot com slash CodeWithHarry और अपनी प्रोफाइल में एक रैपल बना लूँगा। तो क्रिएट पर क्लिक करूँगा। बहुत सारे लोग कह रहे थे यार Replit में रैपल बनाने के प्रोसेस को भी दिखाओ, ठीक है। तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इस प्रोसेस को दिखाऊं। तो एक्चुअली मुझे क्या करना चाहिए था, अल्टीमेट JavaScript कोर्स के अंदर ये रैपल बनानी है, थर्टी फिफ्थ रैपल है ये हमारी। तो क्रिएट पर क्लिक करूँगा, यहाँ पर क्लिक करूँगा, लिखूँगा thirty five underscore table links and that should do. और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि रैपल हमारी बन चुकी है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, आप लोगों को लेकर जाऊँगा get bootstrap dot com पर, ठीक है। अब आप में से कई लोग कहोगे get bootstrap dot com ये इस पर क्यों लेके जा रहे हो? तो यार मैं इसलिए लेकर जा रहा हूँ क्योंकि मैं हूँ एक आलसी इंसान और मैं टेबल लिखना नहीं चाहता। मैं टेबल कॉपी करूँगा यहाँ से, और आप देखना कैसे करूँगा। कंट्रोल एफ करूँगा, टेबल मैं सर्च भी नहीं करना चाहता खुद से, मैं कंट्रोल एफ यूज़ करता हूँ क्योंकि मैं एक आलसी इंसान हूँ। मैं इसे कॉपी करूँगा, यहाँ पर टेबल बनी हुई है, और मैं क्या करूँगा कि बॉडी के अंदर सिंपली पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। अच्छा, अगर इतना ही मैंने आप लोग को बताया है तो मैं आप लोग को बताऊँगा div class is equal to container अगर हम बूटस्ट्रैप के अंदर लिखें और उसके अंदर टेबल डाल के हम अगर डिव को कंप्लीट कर दें और इसके बाद रन करें तो हमको टेबल देखने को मिलती है। आप देखो यहाँ पर हमें टेबल देखने को मिल रही है, ठीक है। नई टैब में दिखाऊँ आप लोगों को तो आप देखो यहाँ पर टेबल हमें देखने को मिल रही है। अब आप में से कई लोगों का सवाल ये हो सकता है कि यार इनकी टेबल इतनी अच्छी क्यों दिख रही है, हमारी टेबल ऐसी क्यों दिख रही है। तो यार उसको भी जल्दी से आंसर कर देता हूँ। मुझे पता है ये आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट थोड़ा सा जा रहा हूँ मैं, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट बात है यार, और आप लोग को मज़ा आएगा सीखने में इस चीज़ को। यहाँ पर डॉक्स में जाओ, क्विक स्टार्ट के अंदर देखो दो चीज़ें हैं, एक तो बूटस्ट्रैप की CSS, एक बूटस्ट्रैप की JavaScript, ठीक है। इन दोनों को कॉपी कर लो, ठीक है। मैं ये तो लिंक टैग को कॉपी करूँगा, एक तो इसको उठा के लगा दूंगा अपने हेड में, और इनका जो स्क्रिप्ट है उसको भी कॉपी करूँगा, यहाँ से मैं कॉपी कर सकता हूँ, ठीक है, या फिर मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ सिंपली, कोई ऐसी दिक्कत वाली बात नहीं है। कॉपी करो और यहाँ से पेस्ट कर दो, ठीक है। यहाँ पर Replit वाली JavaScript के बाद इसको पेस्ट कर दो। ये दो चीज़ें मैंने कॉपी पेस्ट करी और यहाँ पर देखना आप लोग, ये, ये देखो ब्यूटीफाई हो गई है, ठीक है। इसको भी अगर मैं यहाँ पर एफ फाइव दबाकर रिलोड करूँगा तो आप देखो यहाँ पर ये कंटेनर क्लास लगाने से सेंटर हो गई टेबल और ये इस तरह से आ गया। बूटस्ट्रैप की कुछ और भी क्लासेस होती हैं जिन पे आप ध्यान मत देना, मैं अभी लिख रहा हूँ, जस्ट एम वाई फोर लिखूंगा तो ऊपर से वाई से थोड़ी मार्जिन मिल जाएगी। आप देखो चार की मार्जिन मिल गई। अगर मैं यहाँ पर और ज़्यादा दे दूंगा तो और ज़्यादा मार्जिन मिल जाएगी, but that's a topic for another video, ठीक है।
अभी हम लोग यहाँ पर इस टेबल के बारे में बात करते हैं कि किस तरह का नेविगेशन प्रदान करती है JavaScript. Certain DOM elements may provide additional properties specific to their type for convenience. तो क्या होता है कि कुछ कुछ डॉम एलिमेंट्स प्रोवाइड करते हैं एडिशनल प्रॉपर्टीज़, और टेबल उनका एक बहुत बढ़िया एग्जांपल है, ठीक है। टेबल अगर आप लोग यूज़ करते हैं तो आप टेबल डॉट रोज़ लिखकर, जैसे कि मैं अगर यहाँ पर let T is equal to document dot body dot first element child करूँ तो टी क्या होगा, टी टेबल होगा, क्योंकि फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड है, ठीक है। अगर मैं आपको ये एच टी एम एल दिखाऊँ तो बॉडी का फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड क्या है, कंटेनर है, एक्चुअली टेबल नहीं है। तो मैं क्या कर सकता हूँ, फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड का भी फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड टेबल है, यानी कि बॉडी का फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड क्या है, ये कंटेनर, डिव कंटेनर, इसका भी फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड क्या है, टेबल। तो मैं यहाँ पर कुछ ऐसे कर सकता हूँ। और यार देखो, आप ये मत कहना कि यार मैं एडवांस बता रहा हूँ, अब, अब यार हमें लेवल बढ़ाना होगा यार, मुझे नहीं पता, ठीक है। डॉट, और मैं यहाँ पर लिख दूंगा फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड, ठीक है, दोबारा। और इसके बाद ये हमारा टी क्या होगा, टेबल होगा। दिखाऊँ आप लोगों को, अगर यकीन नहीं हो रहा तो, यकीन अगर नहीं हो रहा है किसी को तो वो ये देखो, ये टेबल आ गया यहाँ पर, ठीक है। आ गया टेबल की नहीं आ गया? हाँ भाई आ गया, बिल्कुल आ गया, ठीक है। तो टेबल यहाँ पर हमारा आ गया, कोई इसमें सरप्राइज वाली बात नहीं है। लेकिन अगर मैं यहाँ पर लिखूँ console dot log T dot rows, तो मुझे इस टेबल की सारी रोज़ मिल जाएंगी in the form of H T M L collection. जैसे कि आप देख सकते हो, एक H T M L collection मिल गई जिसमें सारी रोज़ हैं। ये पहली रो, ये दूसरी रो, ये तीसरी, ये चौथी, सारी इस टेबल की जो रोज़ हैं वो सब मुझे यहाँ पर देखने को मिल गई। अगर मैं इस टेबल के अंदर एक कैप्शन डाल देता हूँ जो कि इसमें डला हुआ नहीं है, तो मैं डाल देता हूँ और टेबल ऑफ लेजेंड्स मान लो मैं ऐसे कर देता हूँ। और अगर मैं कंसोल लॉग करूँगा टी डॉट कैप्शन को, तब आप लोग देखो यहाँ पर जो कैप्शन है वो भी प्रिंट हो जाएगा। आप देख रहे हो यहाँ पर ये कैप्शन प्रिंट हो गया, ये कैप्शन यहाँ पर प्रिंट हो चुका है, टेबल ऑफ लेजेंड्स ये प्रिंट हो गया। अब देखो यहाँ पर कहीं ना कहीं लिखा होगा table of legends, table of legends, देखो इनर एच टी एम एल ये है, इनर टेक्स्ट ये है, टेबल ऑफ लेजेंड्स। तो ये जो इस टेबल का कैप्शन है वो यहाँ पर प्रिंट हो गया है, ठीक है। तो आप टेबल में कैप्शन भी डाल सकते हैं एच टी एम एल में अगर आप लोग को नहीं मालूम तो। उसी तरह आप टेबल डॉट टी हेड कर सकते हैं, टी फुट कर सकते हैं, ठीक है। मैं वो भी करके दिखाता हूँ आपको। आप टी हेड कर सकते हैं, आप टी फुट कर सकते हैं, और ये आप करेंगे अगर तो यहाँ पर देखो ये टी हेड आ गया, इसका कोई फुट नहीं है, ठीक है। इसका जो टी फुट है वो इसमें नहीं है, टी हेड है, ठीक है। अगर आप टी फुट लगाएंगे तो आपको टी फुट भी मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर टी हेड लगा हुआ है तो ये यहाँ पर आ गया है, ठीक है।
आप क्रोनोलॉजी समझ लीजिए।
समझ रहे हो आप लोग। अगर मान लो मैं यहाँ पर कुछ ऐसा करूँ, जो मैंने टी हेड लगाया है इसका फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड करूँ, ठीक है। और मैं इसको रिलोड करूँ अभी तो आप देखो यहाँ पर ये टी आर आ गया, ठीक है। टी फुट इसका नल है क्योंकि इसमें टी फुट नहीं है। ये जस्ट मैं आपको बताना चाहता था कि आप कुछ इस तरह से भी आगे कर सकते हो कि अगर आपके पास टी हेड आ चुका है तो उसका फर्स्ट एलिमेंट चाइल्ड आप लोग लेना चाहते हो तो आप लोग वो ले सकते हो। टी बॉडीज़ के अंदर सारे टी बॉडी एलिमेंट्स होंगे, तो ये भी मैं आपको करके दिखा देता हूँ, ठीक है। ये नोट्स आपके बहुत काम आने वाले हैं यार, अगर आपके पास ये होंगे और आप JavaScript में प्रोग्रामिंग कर रहे हो तो पन्ने पलट के आप लोग देख सकते हो। इसमें सिर्फ एक टी बॉडी था तो यहाँ पर एक टी बॉडी आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर टी बॉडी डॉट रोज करोगे तो सारे टी आर उस टी बॉडी के इनसाइड जो है वो आपको मिल जाएंगे। अगर एक से ज़्यादा टी बॉडी है एक टेबल के अंदर तो आप लोग यहाँ से कर सकते हो इसको, ठीक है। टी आर डॉट सेल्स करोगे तो टी डी और टी एच मिल जाएंगे। T R dot section row index करोगे, जैसे कि यहाँ पर मेरा टी आर था ये, ठीक है, टी डॉट रो ज़ीरो जो होगा वो एक टी आर होगा, सिंपल सी बात है, क्योंकि सारी रोज़ की पहली रो अगर मैं ले लूँ तो ये एक टी आर होगा, और इस टी आर पे मैं चला सकता हूँ cells, section row index, row index, cell index, ठीक है। मान लो मैं इस पर सेल इंडेक्स चला देता हूँ, तब आप लोग देखना ये मैंने इस पर सेल इंडेक्स चलाया तो क्या होगा, आ, ये अनडिफाइंड आ रहा है, let me see what's wrong. तो मैंने यहाँ पर इस पर सेल इंडेक्स, सॉरी मैं टी आर पर नहीं टी डी पर चला सकता हूँ सेल इंडेक्स, इस पर रो इंडेक्स चला सकता हूँ, क्योंकि जो टी आर होगा ना वो, आ, वो एक रो है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रो इंडेक्स कर देता हूँ इसको और इसको रिलोड करता हूँ, और जैसे ही मैं यहाँ पर रो इंडेक्स करूँगा आप देखो यहाँ पर ज़ीरो आ गया। अगर मैं वन की रो इंडेक्स करूँगा तो यहाँ पर मुझे वन मिल जाएगा, ठीक है। तो कुल मिला के बात यह है कि टी आर कहीं से भी आया हो आप उसकी इंडेक्स का पता लगा सकते हो। तो मैं चाहता हूँ कि आप इनको ट्राई करो सारे के सारे मेथड्स को और देखो कि ये किस तरह से काम कर रहे हैं। मैंने बिल्कुल रेड पेन से लिखा हुआ है कि कौन सा वाला क्या करता है, तो आप जो है इसको यूज़ कर सकते हो। शायद ही आप लोग इसको बहुत रिगरसली यूज़ करो अपनी JavaScript जर्नी में, बट कभी-कभी मैं बता रहा हूँ गाइस ये चीज़ का ना पता होना आपको कितना भारी पड़ सकता है। तो ये अगर आप लोग टेबल के साथ बहुत क्लोजली काम कर रहे हो किसी प्रोजेक्ट में तो ये चीज़ बहुत काम आएगी यार आपके, ठीक है। तो देखो क्या होता है ना कि आपको अगर पता है कोई चीज़ कि वो एग्जिस्ट करती है, सिर्फ इतना ही पता है कि वो चीज़ एग्जिस्ट करती है, तो आप लोग फिर उसको ढूंढ ही निकालोगे, ठीक है। आप नेट से ढूंढो, स्टैक ओवरफ्लो से ढूंढो, दोस्त से पूछ के ढूंढो, आपको पता होना चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि ये जो लाइट जल रही है मेरे सीलिंग में, अगर मुझे पता है कि ये स्मार्टफोन से मैं इसको ऑन ऑफ कर सकता हूँ तो मुझे बस पता होना चाहिए कि ये पॉसिबल है, फिर मैं कर ही लूँगा उसको फिगर आउट, ठीक है। तो उसी तरह से चीज़ें जो है काम करती हैं प्रोग्रामिंग में भी। अब एक क्विक क्विज मैंने दिया आपको, टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट और टाइप ऑफ विंडो को प्रिंट करके देना। मैं ज़्यादा सरप्राइज़ नहीं देना चाहता आपको, मैं ही करके दिखा देता हूँ। तो जब आप टाइप ऑफ डॉक्यूमेंट करते हो और टाइप ऑफ विंडो करते हो तो ये दोनों ऑब्जेक्ट्स ही होते हैं, ठीक है, विंडो ऑब्जेक्ट और डॉक्यूमेंट ऑब्जेक्ट, ठीक है। पर जस्ट एक एक्सरसाइज आप लोगों को करवाना चाहता था। और डॉक्यूमेंट क्या है, विंडो क्या है, ये ऑब्जेक्ट्स ही हैं JavaScript के अंदर, ठीक है।
तो आई होप कि आपको समझ में आई ये बात जो हमने इस वीडियो में करी। मैं चाहता हूँ कि टेबल के मैनिपुलेशन को आप लोग और क्लोजली देखें, बूटस्ट्रैप भी इंजॉय करें आप लोग। अगर आप लोग फ्रंट एंड के साथ खेलना चाहते हैं और आपको फ्रंट एंड का ज़्यादा ज्ञान नहीं है, स्पेशली सी एस एस का, तो बूटस्ट्रैप को यूज़ करो, कॉपी पेस्ट करो, इनके कंपोनेंट्स होते हैं बहुत सारे, ठीक है। यहाँ पर आप लोग अकॉर्डियन को कॉपी करो, इस तरह की चीज़ें बना सकते हो आप लोग सिंपली ये चीज़ कॉपी करके, तो एक बहुत अच्छी वेबसाइट बन जाती है बूटस्ट्रैप से। मुझे तो पर्सनली बहुत पसंद है यार, ठीक है। तो ये सारे काम आप लोग कर सकते हो। तो आई होप कि मज़ा आया आप लोगों को। अगर Playlist एक्सेस नहीं करी है अभी भी किसी ने तो यार अब तो कहना ही बेकार है। <laughs> यहाँ क्लिक करके बुकमार्क करना, यहाँ क्लिक करके सेव कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.